वक्त की बड़ी खबर की और और बड़ी खबर है उमरिया से उमरिया के बाधवगड में तीन दिनों से भीशनाग लगी हुई है हाला कि कुछ हिस्तों पर काबू पा लिया गया है लेकिन वन अमला जो है वो अभी भी बेखबर बना हुआ है मौके पर जाने की किसी भी अधिकारी ने जहमत तक नहीं उठाई है बताया जा रहा है परेटन प्रभारी और इस्थानी करमचारी के साथ इस्थानी लोगों की मदद से आग पर कुछ हिस्तों में काबू पा लिया गया है आरोप है कि पार्क प्रवंधन के मुखिया विंसिंट रहीम लापरवा है जिसके वज़ज़ से आग ने विक्राल रूप धारन कर लिया है और ये बड़ी खबर आपको मरिया से दिखा रहे हैं जहां पिछले तीन दिनों से आग लगी है लेकिन जो वैकम बन महकमा है वो अभी भी लापरवा बना हुआ है उसे कोई फिक्र नहीं है अभी तक वहां कोई भी नहीं पहुचा है आग बुझाने के लिए और जो तिपाची जड़े हैं सुरेंद्र पिछले तीन दिनों से आग लगी हुई है लेकिन वन महकमा अभी भी वहां नहीं पहुचा है जी प्रियंका देखी हम आपको बताना चाहेंगे कि बांदोगर टाइगर रिजरु का बहुत बड़ा एरिया खितौली रेंजे ताला की बचाने के लिए लगतार आग बुझाने का प्रियास कर रहे हैं तो लगभक 45-50 प्रिस्ट आग पे काबू पाया जा सका है मगर पार्क के डायरेक्टर इतने लापरवा हैं विंसेंट रही जी जिसका कोई वो मतलब कोई कुछ कहा ही नहीं जा सकता कितनी बड़ी लापर जी है यहां आग लगने का वैसे मुख्य कारण जो माना जा रहा है तो गाउवालों का गुस्सा आक्रोस उनका है जब उनकी फसलों को जानवरों के द्वारा नुकसान किया जाता है सासर के नियमा नुसार उनको रहतरासी देने का प्रावधान है मगर चार-चार दिन पार्क के अधिकारियों के चक्कर लगाते हैं उसके बाद भी ये लोग जाकर के उनका फसल का च्छतिपूर्टी का आंकलन नहीं करते हैं जिसके कारणा अक्रोसित होकर के हो सकता है संभावना है कि कोई गाउवाला ही कहीं पे आग लगा दिया हो और आग इतनी विक्राल कौन भी नहीं उठा रहा है किसी से बात करने के लिए भी तैयार नहीं है प्रियंका जी सुरेंद्रे लोगों की नराजगी जो है वो बिलकुल जायज है क्योंकि अभी तक वन महकमा वहां नहीं पहुचा है लेकिन सुरेंद्रे ये जो लाखों की नुकसान हुआ है जो उस गए होंगे मेधले मर गए होंगे चोटे चोटे जानवर जो आख भाग नहीं सके वो इसका कोई भी आक्राँ कहीं भी कोई भी बताने के लिए तयार नहीं है पूरे जिम्मडर अपना पल्ला ज्डा किनारे बैठे हुए हैं, फोन भी बंद किये हुए हैं, कोई फोन उठाने को भी तयार नहीं, प्रियंतर. जी जरुन्तर चलिए बहुत बहुत शुक्रे आपका इन तमाम जानकारियों के लिए.